दोस्तों, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि विकास की राह पर आगे बढ़ रहे बिहार में बड़े बड़े शहरों के साथ साथ छोटे छोटे गांवों में भी विकास की झलक देखने को मिल रही है। पर हाँ, मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि शहरों के साथ साथ गांव में भी लोगों को यातायात की सुविधा देने के लिए अब प्रयास किए जा रहे हैं। हालांकि किसी भी राज्य को विकसित करने के लिए सबसे पहले उसे सुगमतापूर्वक यातायात के साधनों से जोड़ना ही होता है। पर आपको बताएं कि बिहार में अभी भी कई सारे जिले हैं या फिर बहुत सारे ऐसे रूट हैं जहां पर ट्रेनों के लिए कोई रास्ता नहीं है। और चलिए अब इसी क्रम में हाल ही में किशनगंज के पौआखाली गाँव में रेल लाइन बिछाने के बाद पहली बार ट्रेन का ट्रायल कराया गया। गांव के स्टेशन में पहली बार ट्रेन को देखकर लोगों की खुशी का ठिकाना नहीं रहा और लोग रेलवे स्टेशन पर पहुंचकर ट्रेन को करीब से देखने के लिए इकट्ठा हो गए। आपको बता दें, किशनगंज में गलगलिया से अररिया में रेल यातायात सुविधा को देने के लिए नई ट्रेन के रूट का निर्माण किया जा रहा है, जिसके अंतर्गत आने वाले इलाकों में रेलवे स्टेशन बनाए जा रहे हैं। किशनगंज जिले के नवनिर्मित रेलवे स्टेशन पौआखाली तक रेल का ट्रायल किया गया है, जिससे इस रूट पर यात्रा करने वाले यात्रियों को यातायात का एक और साधन मिलेगा और यात्रा सुविधाजनक होगी। इस रेलवे लाइन का काम काफी तेजी से चल रहा है। आपको बताएं कि इस प्रोजेक्ट की पहल के लिए 2000 करोड़ का बजट पारित किया गया था, जिसके चलते ठाकुरगंज अररिया रेल लाइन निर्माण किया जा रहा है। इसी रेल लाइन के अंतर्गत आने वाले पौआखाली रेलवे स्टेशन तक का निर्माण कार्य पूरा कर लिया गया है और आगे की रेल लाइन का कार्य भी तेजी से किया जा रहा है। रेलवे के अधिकारियों के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार कल 110 किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन के अंतर्गत इक्कीस करोड़ रुपए की लागत की गणना की गई थी। इस परियोजना के अंतर्गत बनाए गए 15 रेलवे स्टेशनों में अररिया से ठाकुरगंज तक के इलाकों में अररिया कोर्ट, रहमतपुर, बांसबारी, कुर्साकाटा, कालियागंज, टेढ़ागाछ, बीबीगंज, तुलसिया, पौआखाली, कादो गांव रेलवे स्टेशन का निर्माण किया जा रहा है। इस रेलवे स्टेशन के निर्माण के बाद इन इलाकों में तथा इसके आसपास रहने वाले यात्रियों के लिए यात्रा करना काफ़ी सुविधाजनक हो जाएगा और साथ ही साथ रेल के माध्यम से इन छोटे प्रखंडों को भी राज्य के बड़े शहरों से कनेक्ट कर दिया जाएगा।